यसे हो दोस्तों मेरा नाम है याश्या वेलकम बैक तो मैं यूट्यूब चैनल आज की वीडियो में हम सिखने वाले हाउ टू डू पूल अप तो पूल अपको मैं एकदम अच्छे से बिरिकडाउन करके आपको सिखाने वाला हूं तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना ल मैंने पूल अप को तीन लेवल में ब्रिकडाउन किया है लेवल वन फॉर कंप्लीट बिगिनर उनकी पूलिंग स्टेंथ एकदम जीरो है उनको पूलिंग में कोई एक्स्पिरेंस नहीं है लेवल टू फॉर इंटरमेडियर जिनकी थोड़ी बहुत पूलिंग स्टेंथ है और पूलिंग में थोड़ा पहुत एक्सपिरेंस है और लेवल लिवी एडवान्स जिनकी पूलिंग स्टेंथ अच्छी खास ही है पर वो पूल अपडियकर सकते लेवल वन बिगिनर्स के लिए फर्स्ट एक्सेसाइज है ऑस्ट्रेलियन पूलप्स ऑस्ट्रेलियन पूलप्स करते समय आपको एक डिप बार चाहिए होगा डिप बार में यह पोजीशन पे जाने यहां से स्ट्रेट पूल करने इसको आप अपनी डिफिकल्टी के साब से एज़ेस्ट कर सकते हो अगर इजी चाहिए तो पाउं पीछे लो यह इजी वह वेरियेशन और जैसे जैसे पाउं आगे लोगी वैसे है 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 सेकेंड एक्सेसाइज आपकी लेगे असिश्टेट पूलप्स अब यह आपके लेक्स आपको लेक्स से जितना कम हो सके उतना कम सपोर्ट लेने पूरा अपर बॉडी से पूल करने है स्लोली अप एंद स्लोली डाउन लेक्स का जितना कम यूज हो सके उतना कम यूज करो और पूरा अपर बॉडी से पूल करो थर्ड एंड मोस्ट इंपोर्टेंट एक्ससाइज ए डेड हैंग कि आपको यह पोजिशन पर हैंग करने एकदम स्कैपिलर न्यूट्रल ग्रिप एकदम टाइट और हैंग कि हैंग करने से आपके अलोवर पूलप पर फरक पड़ेगा आपकी ग्रिप स्ट्रेंद बहुत इंपोर्टेंट है पूलप में तो इस पर वर्क करिए ट्राइ करिए मिनिमम आपका 30 तो 45 सेकंड का हैंग होना चाहिए जब आपका इतना हो जाए तब आप नेक्स लेवल प आज फोलेवल टूं इंटर्मेडिट लेवल एंटर्मेडिट लेवल में फस्ट एक्सेसाइज है सक्यापिलण पूलप जो बहुत बिजीक और है diva पहण है Пढहा ओ किस्टार्ट करना है यहां से यहां सर दोफे सिंव एक्टीव हैं पहने आपको शूलली बेगटाउन को आपको capula, depress करने और elevate करने हैं, again depress, elevate, depress and retract, elevate, depress and retract, back to normal position. सेकेंड एक्सेसाइज है इन्वर्टेड रोस इन्वर्टेड रोस ऑस्ट्रिल एन पूलपस जैसे ही है बस इसमें आपकी बॉड़ी कम्प्लेटली पैरलल टु दे ग्राउंड रहेगी तो आपको कोई एल एलिवेशन दिखना है जैसे मैंने इच एर ली है और उस पर पाउं जन्युँखा है और पूल्ट अब को हेपिस के सपोर्ट से जर्द दे की पूल नहीं करना है यहां है ल points टूउर्ट ड चेस्ट पूल आपकी थर्ड एक्सेस्एजे नेगेटिव बूलपस आपको बापे जंप मार के उपर जाने है ओर दे बार चिन ओर दे बार और स्लोल नीचे आने आपको करके देखा थो टूसरोग अपुरियो आपको स्कुईज करो वापस जंप मरके ओपरगे हैं अगें अगेणब्ल और स्कुईज कर साथो जितना हाड ऄस्ट करो इशलोगर अभरival अग्से साइज इसमें आपकी फर्स्ट एक्सरआईज है थ्री पॉंट नेगेटिव ही तरसे नेगेटिव ही करना है तीन पॉंट पे होल करना है वान यहां पे 5 से प्रेंट नीचे 90 डीग्री कर पांद से घंग पर तो दिखाता हूं 3 2 1 डाउन होल 1 2 3 4 5 वापस जंप मारके उपर जाने और सेम थ्री स्टेप्स वेपीच सेकंड एक्सेसाइज है बैंड एसिस्टेट पूल अप्स यह स्टेप आपको पूल अपका मोशन अंडरस्टेंड करने में बहुत हेल्प करेंगा तो आपने लेवल के इसाब से बैंड लो मेडियाम साइज या मैंने एकदम लाइट बैंड लिया है देरे दरे आप बैंड में भी प्रोग्रेस कर सकते हो स्टार्ट विध हैवी देन मेडियाम एड़ लाइट लाइट अगर आपके पास बैंड नहीं है तो आप कोई पार्टनर का सपोर्ट ले सकते हो लाश्ट एक्सेसाइज हाफ रेप फूल अपस स्टार्टिंग में कोई फूल रेप नहीं कर सकता स्टार्टिंग में आपको हाफ रेप सी करने पड़ेंगे एग्जेक्ली आप अल्द वे डाउन आप यह बहुत यह यहां से कंट्रोल होना चाहिए हरी क्रेप में नीचे से भी आफ करो मैंने जितनी भी एक्सराइज दिखाई आप सारी चिनप ग्रिप में भी कर सकते हो मतलब सुपाइन ग्रिप में यह comparatively easy होता है compared to pull-ups तो आप स्टाइटिंग में इसमें भी प्रोग्रेस कर सकते हो चिनप ग्रिप में थैंक्स फो वाचिंग गाइस आई होप आपको यह वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा और अप अपना pull-up पे काम चालू करोगे तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और आपको नेक्स्ट वीडियो मे तब तक के लिए पीस आउट